हरियाणा विधानसभा की 90 सीटों को लेकर सुबह सात बजे से लेकर शाम छः बजे तक मतदान होना है। उसी पर बात करने के लिए हरियाणा के डीजीपी इस वक्त हमारे साथ हैं। उन्हीं से जानते हैं कि किस तरह के जो पुख्ता प्रबंध जो हैं सुरक्षा के किए गए हैं। सर, किस तरह से पुख्ता प्रबंध किए गए हैं?
जी, प्रदेश में बीस हज़ार छः सौ उनतीस हमारे मतदान केंद्र हैं और इनको करीब करीब साढ़े दस हज़ार लोकेशंस हैं। इन सभी पे सुरक्षा इंतजामात किए गए हैं, जिनमें दो सौ पच्चीस हमारी पैरामिलिट्री की कंपनियां तैनात की गई हैं और उनतीस हज़ार से ज़्यादा पुलिसकर्मी, इक्कीस हज़ार के लगभग हमारे होमगार्ड जवान हैं और ग्यारह हज़ार जो एस पी ओज़ हैं, स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स। तो इन सबको मिला करके हर बूथ के ऊपर ड्यूटियां लगाई गई हैं और जो करीब साढ़े सैंतीस सौ क्रिटिकल और वल्नरेबल बूथ्स हैं उन पे बूथ ड्यूटियां पुलिसकर्मी और होमगार्ड जवान के अतिरिक्त हाफ सेक्शन पैरामिलिट्री का अलग से नियुक्त किया गया है और हर पाँच छः लोकेशंस के ऊपर एक पेट्रोलिंग पार्टी की भी व्यवस्था की गई है और हर हलके में जो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके एक डीएसपी इंचार्ज लगाए गए हैं, उनके साथ एक इंस्पेक्टर इंचार्ज हैं और जो एरिया के एसएचओज और इंचार्ज पुलिस पोस्ट हैं उनके साथ भी पेट्रोलिंग पार्टियां लगाई गई हैं ताकि कहीं भी दिक्कत हो तो ये मल्टी लेयर्ड हमारी सुरक्षा व्यवस्था बनाई गई है ताकि कोई दिक्कत हो जाए तो ये तुरंत वहाँ पर पहुँच के उसको स्थिति को नियंत्रण में लें।
पूरे हरियाणा में सर कितने क्रिटिकल बूथ जो बनाए गए हैं?
करीब छत्तीस सौ सोलह क्रिटिकल बूथ हैं और करीब एक सौ तीस पैंतीस के करीब वल्नरेबल बूथ्स हैं। तो ये करीब साढ़े सैंतीस सौ हमारे जो क्रिटिकल और वल्नरेबल बूथ हैं यहाँ पे पैरामिलिट्री की व्यवस्था अलग से की गई है।
सबसे जो क्रिटिकल बूथ है सर वो कौन से ज़िले में है?
ये अलग-अलग है हर ज़िले में और वेरी करती है संख्या, क्योंकि जो बूथ क्रिटिकल एक दिन नहीं होता, कोई ऐसा डेवलपमेंट हुई उसके बाद वो क्रिटिकल हो सकता है। आज की तारीख में ये साढ़े सैंतीस सौ बूथ्स हैं और वो उनकी संख्या अलग-अलग ज़िलों में अलग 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 है, तो मैं वो आंकड़े आपको नहीं दे पाऊँगा। जी।
और सर, जिस तरह से जब से आचार संहिता लगी है तब से लेके अब तक haryana police की ओर से और जो और केंद्र की तरफ से जो रिजर्व पुलिस लगाई थी, थी कितना अब तक जो है ड्रग्स और हथियार जो है पकड़े गए हैं?
अभी तक स्टेट में करीब बहत्तर करोड़ रुपए के सीज़र किए गए हैं और इनमें इक्यावन करोड़ रुपए के सीज़र पुलिस द्वारा किए गए हैं, जिनमें करीब साढ़े बाईस करोड़ रुपए का कैश और साढ़े बारह करोड़ रुपए की शराब और नौ साढ़े नौ करोड़ रुपए की ड्रग्स पकड़ी गई हैं। और बाकी सभी एजेंसियां जो हमारी हैं केंद्र की और राज्य की, इनका भी अठारह बीस करोड़ रुपए के सीज़र्स हैं। और इसी तरीके से जो आज का दिन है और कल का दिन, ये हमारे जो फ्लाइंग स्क्वाड्स हैं करीब पाँच सौ पंद्रह हैं प्रदेश में और साढ़े चार सौ के करीब स्टैटिक सर्वेलेंस टीम्स हैं, चार सौ के करीब हमारे नाके हैं इंटरस्टेट और इंट्रास्टेट। ये सब मिलकर के क्विक रिएक्शन टीम्स हैं। ये सभी अपना तलाशी अभियान जारी रखेंगे और चाहे वो नकदी हो या शराब हो या ड्रग्स हो, उनकी धरपकड़ जारी रहेगी।
जिस तरह से सोशल मीडिया पे जो फर, फर्जी खबरें आती हैं उनको लेकर कल अहम दिन है मतदान का, तो उस तरह को आप किस तरह की आपकी सुरक्षा है?
हमारे हर ज़िले में साइबर सेल्स हैं और हमारे साइबर पुलिस स्टेशंस भी हैं, वहाँ पे सोशल मीडिया की मॉनिटरिंग हम हर बड़ी कानून व्यवस्था की जो स्थिति बनती है प्रदेश में उसमें हम करते हैं। और इलेक्शन का दिन भी बहुत अहम दिन है और इस सोशल मीडिया को हम लगातार मॉनिटर करेंगे। कहीं भी कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है, कोई अफवाह फैलाने का प्रयास करता है, उस पर एक्शन भी लिया जाएगा और साथ साथ ये जो ऐसा कंटेंट है, हार्मफुल कंटेंट है, अफवाह है, उसको बंद भी कराया जाएगा।
और सर, मतदाताओं के लिए कल किस तरह की अपील आप करना चाहते
जी, मैं यही कहूँगा कि जो हमारे दो करोड़ तीन लाख मतदाता हैं प्रदेश में, वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में बाहर निकलें और अपने मताधिकार का प्रयोग करें।
हैं? धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो हरियाणा डीजीपी का साफ तौर से कहना है कि पूरे हरियाणा में जो सुरक्षा के जो हैं पुख्ता जो प्रबंध हैं वो किए गए हैं। News18 india के लिए चमन फलानिया।